पे बहुत बड़ी एक घटना घटी है जो मर्माहत करने वाली, इसके बारे में कुछ बताया जाए।
देखिए, हमारे जो घटना घटी है, हमारे नेता कल हम लोग को तुरंत संज्ञान में लिए और हम लोग प्रदेश के सभी हमारे बड़े नेता आज हम लोग आए हैं। और घटना आने के बाद यहाँ मतलब जो सुनने में आ रहा है कितना परिवार आज उजड़ गया, परिवार का मुखिया जो कमाने वाला था उसका इस घटना में मृत्यु हो गई और हम उस परिवार के प्रति संवेदना व्यक्त करते हैं और आए हुए हैं देखने और उस परिवार से जो यहाँ के लोग उनसे मिलेंगे और शासन प्रशासन से मांग करेंगे कि उनके परिवार के भरण पोषण के, उनके बच्चों के लिए, उनकी माँ के लिए उचित मुआवजा दिया जाए, जिससे उस परिवार को कोई मतलब उसके मुखिया की कमी तो कभी कोई पूरा नहीं कर सकता, लेकिन इतना मुआवजा जरूर मिले जिससे उसके बच्चों का भरण पोषण हो सके।
केंद्र सरकार
आपने सर आपने सर बात करा तो उस तमाम बातों में क्या कुछ बतलाया जा रहा है कि इस घटना के कारण के पीछे का कारण क्या है?
देखिए, हमारे जिला पदाधिकारी से बात हुई है, हमारे यहाँ के अभी जो भी पुलिस के पदाधिकारी के लोग हैं उनसे बात हुई है, वो लोग जांच कर रहे हैं। अभी वो लोग मतलब निष्कर्ष पे नहीं पहुँचे हैं। जांच करने के उपरांत तब हम लोग हम लोग भी अपना देख रहे हैं, जांच कर रहे हैं। हमारे लोकल जो पंचायत स्तर के नेता हैं वो लोग भी जांच देख रहे हैं और निश्चित रूप से घटना अभी अभी इस पर प्रश्नवाचक चिन्ह उठाना नहीं, लेकिन घटना घटी है, जरूर कहीं न कहीं से कोई लापरवाही हुई है और घटना ऐसी घटना हृदय विदारक घटना है और इसके लिए हमारी पार्टी पूरी तरह से उस परिवार के शोक में अभी शामिल है।
सर केंद्र सरकार के द्वारा के, एक मिनट सर, केंद्र
केंद्र सरकार के द्वारा केंद्र सरकार के द्वारा अभी तक दो लाख रुपया के लिए प्रधानमंत्री ने ट्वीट किया है मरने वालों को, और जो घायल है उनको पचास हज़ार, लेकिन राज्य सरकार के द्वारा अभी तक कुछ नहीं बोला गया इस पर कुछ।
सर केवल ट्वीट कर कर के वहाँ पे उनके कोई पार्टी के नेता नहीं आए, कोई मिलने नहीं आए।
देखिए, राज्य देखिए ट्वीट नहीं नहीं देखिए नहीं नहीं देखिए अब उनका नेता नहीं है। देखिए, यही बात तो आप लोगों को समझाने की bihar के वाली समझ गए हैं।
जी।
आप देखिए, प्रधानमंत्री दिल्ली से संज्ञान ले लिए, जो उनको देना है दे दिए, लेकिन दुर्भाग्य है कि हम लोग के जो मुखिया हैं bihar के, ये अभी अभी सैकड़ों लोग तड़प तड़प के मर गए शराब में। आप मतलब इनको bihar वासियों से कोई मतलब नहीं है और निहायत ही दुर्भाग्य है। इनको तो bihar वासियों ने तीन नंबर का पार्टी छोड़ दिया, इनको तो गद्दी संभालने के लिए कभी उनसे समझौता कर दिया, उनसे समझौता, संवेदना नहीं रह गई है मुख्यमंत्री जी में। दुर्भाग्य है कि उनके पार्टी का कोई नेता नहीं आया और अभी तक किसी प्रकार का मुआवजा की घोषणा नहीं हुई। ये दुर्भाग्य का विषय है।
सर एक एक एक, एक और सवाल सर एक एक मिनट सुनिए ना भाई।
लोजपा आर के प्रदेश अध्यक्ष पटना से चल के यहाँ आ गए इस पूर्वी चंपारण की धरती पे, और अभी तक जिस सरकार के जो मुखिया लोग बैठे हैं अभी तक किसी प्रकार का कोई यहाँ पे नहीं आया है।
नहीं, यही तो यही तो संवेदना की बात है कि मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि हमारे जो मुखिया हैं इनको bihar के गरीबों, bihar के जो दुर्घटना में मारे जा रहे हैं, इनको कोई मतलब नहीं रहेगा। सिर्फ कुर्सी अपनी बचाने का खेल खेल रहे हैं, इनको बिहारियों से कोई मतलब नहीं रहेगा।
मृतकों की संख्या बताई गई है।
सर एक एक सवाल और सर एक एक भाई दो मिनट
नहीं, मृतकों की संख्या तो अभी सात या आठ के आसपास लोग बता रहे हैं श्रमिकों का, तो वो तो विशेष प्रावधान हो तो चलता रहेगा, लेकिन सरकार को संज्ञान लेना चाहिए ना।
सर एक सवाल है सर।
जब प्रधानमंत्री संज्ञान में ले लिए दिल्ली में बैठ करके, और यहाँ के मुखिया दुर्भाग्य अभी तक कोई संज्ञान नहीं, अभी तक उनका कोई नहीं आया।
इत, इतनी ब, इतनी बड़ी घटना को अगर देखा जाए सर तो तमाम bihar से लेकर दिल्ली तक ये खबर पहुंच चुकी है, मगर हमारे स्थानीय bihar के मुखिया अगर कहा जाए माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी अब तक इस बात का संज्ञान नहीं ले सके और ना ही इस पे अभी तक कुछ बोल पाए।
देखिए, हमारे नेता आदरणीय चिराग पासवान बार बार कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री संवेदनहीन है, संवेदना नहीं रह गई इनके अंदर, इनको किसी से कोई मतलब नहीं है, इनको सिर्फ अपनी कुर्सी बचाने की राजनीति में लगे हुए हैं। 2020 के बाद, बाद आप देख रहे होंगे कहीं लोग मर रहे हैं, रोज़ हत्या बलात्कार हो रहा है, कहीं जा करके किसी के दुख सुख में है। अभी आप देखे होंगे छपरा में किस तरह से शराब से तड़प तड़प के लोग मर गए। यहाँ क्या हुआ होगा उस परिवार वालों को, आज तक उनके अभी bihar के मुखिया हैं।
छपरा की आग ठंडी भी नहीं हुई थी कि ये आग अभी बहुत बड़ी।
अरे भाई, ये देखिए दुर्भाग्य है bihar का कि मुख्यमंत्री जी कहीं मतलब बैठ करके ही एक नंबर से ही पूरा bihar चलाना चाहते हैं।
मुख्यमंत्री जी आते
सर जहाँ तक जहाँ तक दर।
मुख्यमंत्री सिर्फ विश्वेश्वरैया भवन में आग लगी थी तो अपने घोटाले को छिपाने के लिए उतर के गए थे। बाद बाकी पूरी छपरा में और यहाँ पे घटना घटी इतनी बड़ी, उनको 100 किलोमीटर 150 किलोमीटर सफ़र करने का फुर्सत नहीं है। विश्वेश्वरैया भवन में कितना साक्ष्य छुप सके, आग लगा था तो देखने गए थे, बस उनका इतनी काम है।
राजू तिवारी जी सरकार से क्या मांग करेंगे इस मर्माहत घटना के लिए?
सरकार से देखिए अभी मांग हमारी यही है कि उनके परिवार को कम से कम मुआवजा दिया जाए, जिससे उनका भरण पोषण हो जाए। हमारी पार्टी मांग करती है कि कम से कम 25-25 लाख रुपया तुरंत उस परिवार को दिया जाए। और जो बाकी इलाजरत हैं, देखिए यहाँ पर घटना होने के बाद इलाज भी नहीं कराती है सरकार।
जी जी।
तत्काल मैं अभी डीएम साहब से बात करूंगा और हमारी पार्टी मांग कर रही है कि इलाज की व्यवस्था समुचित सरकार अपने तरफ से करावे और बीस बीस पच्चीस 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 लाख रुपया इन घर वालों को तुरंत दिया जाए।
जी।
एक लाइन में बोल चा-, बोलना चाहता हूँ कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार तानाशाह हो गए हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार संवेदना नाम की चीज़ नहीं रह गई उनके अंदर। कोई मर रहा है गरीब, कोई तड़प के मर रहा है, कोई कैसे मर रहा है, उनको, उनको कुछ फुर्सत नहीं उनके बारे में सोचने की। ऐसे निरंकुश मुख्यमंत्री का अब आखिरी समय आ गया है, बस इतना कहना चाहता हूँ।
चलिए ठीक है, बहुत बहुत।